नमस्कार, sanskriti PCS के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और आज हम बात करने वाले हैं कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों की जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। जैसे हर साल सिपरी की रिपोर्ट आती है जो आपके बताती है कि हथियारों में कौन सा देश कितना खर्च कर रहा है। इस स्थिति में भारत हमारा चौथे स्थान पर आ गया है। इसी के साथ ही जो आर्टेमिस मिशन चलाया जा रहा है इसमें स्लोवेनिया ने अपना समर्थन दिखाया है, स्लोवेनिया ने इसमें शामिल हो चुका है। महासागर दशक सम्मेलन 2024 इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो इस तरीके से महत्वपूर्ण बिंदु है जिनको हम डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले हमारे जो न्यूज है वो है अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय से संबंधित, क्योंकि यहाँ पर पहली महिला चांसलर नियुक्त की गई हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। जब से आपका अलीगढ़ मुस्लिम जो यूनिवर्सिटी बना, फॉर्मेट हुआ, तब से अभी तक यानी कि 2023 तक कोई भी महिला चांसलर नियुक्त नहीं हुई थी। इस स्थिति में ये पहली महिला चांसलर बनी है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, एग्जाम में पूछने की संभावना आपकी बढ़ जाती है। चलिए अब इनका नाम जान लेते हैं कि कौन है ये जो वर्तमान में बनाई गई है। इनका नाम है नईमा खातून। क्या नाम है इनका? नईमा खातून। और इनको वर्तमान में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय यानी कि एएमयू का वाइस चांसलर नियुक्त किया गया है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं। ये अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला चांसलर है नाइमा खातून। वर्तमान में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के तहत जो महिला कॉलेज है इसकी क्या थी? प्रिंसिपल थी। इन्होंने रवांडा के कॉलेजेस में भी लोगों को पढ़ाया है, राष्ट्रीय विश्वविद्यालय में जाकर के वहां पर इन्होंने क्या करा है, लोगों को शिक्षा प्रदान करी है। आगे देख लेते हैं, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अलावा भारत में केवल दो और केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं जिनकी वाइस चांसलर महिला रही हैं। सबसे पहले आप बात करें तो शांतिश्री, जो कि कहाँ की रही हैं, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर रही हैं। दूसरा है मेरा प्यारा कॉलेज जहां से मैंने पढ़ाई करी है, तो नजमा अख्तर, ये जामिया मिलिया इस्लामिया की वाइस चांसलर रही हैं। ये उस टाइम थी जब मैं वहां पर स्टडी कर रही थी, नजमा अख्तर। तो ये क्या है, पहली वहां की महिला वाइस चांसलर बनाई गई थी। तो वर्तमान में दो जगह हैं यहाँ पर जो वाइस चांसलर आपको दिखाई दे रही है, अभी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में ये वाइस चांसलर बन गई है। ठीक है, आगे बात करेंगे अब हम थोड़ा सा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बारे में। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जब इसकी स्थापना हुई थी 1877 में, तो मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के रूप में हुई थी। ठीक है, इसके बाद आप देखोगे कि ये चेंज होकर के इसका जो पूरा संपत्ति है, इसकी पूरी जो रख रखाव है वो किसके अंतर्गत शामिल कर दिया गया, अलीगढ़ मुस्लिम को हस्तांतरित कर दिया गया। तो सर सैयद अहमद खान ने वर्ष 1872 में Mohammed Anglo Oriental College fund committee की स्थापना की थी और वर्ष 1877 में जो मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज है इसकी स्थापना की गई थी।
ब्रिटिश सरकार ने फिर क्या किया, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अधिनियम 1920 लाया और इस अधिनियम के द्वारा ये जो कॉलेज है इसको इसमें मर्ज कर दिया गया, ये भी इसका हिस्सा बन गया। एंड then आपको दिखाई देता है ये पूरा कॉलेज फॉर्मेट हुआ मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, और इसकी संपत्तियां किसके अधिकार क्षेत्र में आ गई, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय को हस्तांतरित कर दी गई। तो मेन जो आप देखोगे जो कॉलेज रहा है वो ये आपका रहा है, ठीक है, 1872 में। एंड then उसके बाद इसका, इसको मर्जअप किया गया अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं हम। कुवैत में पहली बार हिंदी भाषा में रेडियो का प्रसारण किया गया। कुवैत की यदि बात की जाए तो वहां पर हिंदी भाषी बहुत ज्यादा मात्रा में रह रहे हैं। अगर देखें तो ये आंकड़ा 9 से 10 लाख के आसपास पहुंचता है, इतने सारे भारतीय कुवैत में रहते हैं। तो पहली बार कुवैत में क्या किया गया, हिंदी भाषा में रेडियो प्रसारण किया गया। उद्देश्य क्या था ये करने का कि भारत के साथ जो कुवैत के संबंध है उनमें मधुरता आए, आपसी पारस्परिक सहयोग जो है उसमें वृद्धि हो, और इसी को देखते हुए भारतीय दूतावास ने ये संदेश भी पहुंचाया है कि इसी उद्देश्य से ये जो रेडियो पर सेशन शुरू हुआ हिंदी का, तो इन्हीं कारणों से शुरू किया गया। आगे बात करते हैं, भारतीय समुदाय कुवैत में सबसे बड़ा प्रवासी समुदाय हो जाता है। जैसे मैंने बताया कि यहाँ पर लगभग 9 से 10 लाख भारतीय निवास करते हैं, कहाँ पर, कुवैत में। चलिए आगे बात करेंगे हम थोड़ा सा कुवैत के बारे में जानेंगे। तो बेसिकली जो कुवैत है वो आपका अरब प्रायद्वीप में स्थित है, यह है आपका कुवैत, ठीक है। कुवैत की सीमा जो लगती है वो इराक और सऊदी अरब से लगती है। ये है आपका सऊदी अरब और ये है आपका इराक, इसकी ये दो सीमाएं हैं जो इससे कुवैत साझा करता है। बात करें कुवैत की राजधानी की तो कुवैत सिटी यहाँ की राजधानी है। यहाँ की मुद्रा की यदि बात की जाए तो कुवैती दिनार यहाँ की मुद्रा है, ठीक है। आगे चल लेते हैं अब नेक्स्ट पे, प्रोफेसर सुरेंद्र एस जोधका को मिला है आपके मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2022। इसके बारे में चर्चा करेंगे कि ये पुरस्कार आखिर किसे दिया जाता है, कौन सा इंस्टीट्यूट ये पुरस्कार दिया जाता है और किस क्षेत्र में अच्छा अच्छा काम करने पर यह मिलता है। तो प्रोफेसर सुरेंद्र एस जोधका को मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2024 प्रदान किया गया है। ये जो पुरस्कार है ये school of social sciences JNU से संबंधित है, यहाँ पर प्रदान, इससे रिलेटेड ये पुरस्कार आपको प्रदान किया जाएगा। यह पुरस्कार प्रत्येक वर्ष आपके Malcolm and Elizabeth Adiseshiah trust द्वारा प्रदान किया जाता है, ठीक है। अब ये दिया क्यों जाता है, तो जो भी व्यक्ति आप देखोगे अनुसंधान से रिलेटेड, शिक्षण से रिलेटेड और नीति समर्थन या फिर आपके सार्वजनिक सेवा से रिलेटेड अच्छा काम करते हैं, उनको यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो इसके तहत ये पुरस्कार दिया जाता है। यह पुरस्कार प्रत्येक वर्ष सामाजिक वैज्ञानिक को दिया जाता है। तो इस पर जो नाम रखा गया है सामाजिक वैज्ञानिक, यानी कि जो समाज के उत्थान के लिए एनालिसिस करे, कार्य करे, नीतियां बनाए और उसका आगे चल करके कैसे प्रोसेस में लाना है जमीनी स्तर पर, उससे संबंधित कार्य करे।
तो वो सामाजिक वैज्ञानिक है आपका, उसको दिया जाता है। यह भारत में सबसे प्रतिष्ठित राष्ट्रीय पुरस्कारों में से एक माना जाता है, जो विकास अध्ययन के क्षेत्र में सामाजिक वैज्ञानिकों के उत्कृष्ट योगदान को मान्यता देता है। इसे वर्ष 2000 में मैल्कम और एला जो एलिजाबेथ है आदिशेषिया ट्रस्ट, इसके द्वारा स्थापित किया गया था। तो ये वर्ष 2000 से प्रदान किया जा रहा है। अब बात करेंगे हम किसकी, तो एसीसी पैरा कैनो एशिया चैंपियनशिप 2024 की। तो ये जो चैंपियनशिप जीती है वो प्राची यादव ने जीती है, मैंने नहीं, प्राची यादव ने जीती है। उन्होंने दो स्वर्ण पदक जीते हैं इस चैंपियनशिप के तहत और इसीलिए क्या है, चर्चा में है। हाल ही में इनको वर्ष 2023 में अर्जुन पुरस्कार भी प्रदान किया गया था। आगे बात करें ACC para canoe Asia championship 2024 का आयोजन आपका टोक्यो जापान में किया गया था। इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, हुआ कहाँ पर, कहाँ पे था, तो टोक्यो जापान में हुआ था। किसे दिया गया है, तो प्राची को दिया गया है, मध्य प्रदेश ग्वालियर की ये रहने वाली हैं। कितने स्वर्ण, तो दो स्वर्ण इन्होंने जीते हैं। 2023 में इन्हें अर्जुन पुरस्कार भी दिया गया था। आगे बात करते हैं, स्लोवेनिया आर्टेमिस समझौते में शामिल हो गया है। क्या है ये आर्टेमिस समझौता? देखिए ये इसमें शामिल होने वाला थर्टी नाइनवा देश बन गया है। कौन? स्लोवेनिया। ठीक है, अब ये जो आर्टेमिस मिशन है ये चलाया जा रहा है आपके अमेरिका के नेतृत्व में। कार्य क्या करता है ये, तो अंतरिक्ष से जुड़े जो एक तरीके से ये कोई आपकी सरकारी या फिर आप देखोगे संगठन नहीं है, ये आपका गैर बाध्यकारी व्यवस्था है बनाई गई है। इसमें क्या किया जाता है कि बाहरी जो अंतरिक्ष में पालन किए जाने वाले मापदंड हैं उनको निर्धारित करता है। यहाँ पर ये नहीं करेगा कि अगर हमने ये पॉइंट्स बनाए हैं, अगर हमने ये चीज़ खोजी है या ये करी है, ये नियम बनाए हैं, तो इसमें जो देश शामिल हैं वो बाध्यतापूर्वक इनफोर्सबली उसको पालन ही करेंगे या फिर उसका यूज ही करेंगे, ऐसा नहीं है। इसलिए यहाँ पे लिखा गया है ये गैर बाध्यकारी व्यवस्था है, जिसका मन इसमें एंट्री करे, जिसका मन इससे बाहर जाए, जिसका मन जो उससे संबंधित जो चीजें हैं वो कर सकता है। ठीक है, यह 13 अक्टूबर 2020 को अस्तित्व में आया था, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये पूरी तरीके से व्यवस्था ही खराब कर दे। जो अच्छी चीजें हैं उसमें सहयोग भी कर सकता है। ऐसा नहीं है कि एक बार आपने एंट्री करी है और उस पर चीजें जो है आपके ऊपर फोर्सफुली लगा दी गई हैं। आप जितना अच्छा चाहते हैं अपने देश के अंतरिक्ष क्षेत्र में, आप उस उस अकॉर्डिंग यहाँ पर आकर के वर्क कर सकते हैं। ठीक है, यह वर्ष 1967 की बाह्य अंतरिक्ष संधि पर आधारित है। बाह्य अंतरिक्ष संधि क्या है, तो यह अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष के कानून की नींव के रूप में कार्य करता है और यह संयुक्त राष्ट्र के तहत एक बहुपक्षीय आप देखोगे समझौता है। इसमें बहुत सारे देश शामिल हैं। अभी जो शामिल हुआ है वो थर्टी नाइनवा आपका देश है स्लोवेनिया। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाता है। आर्टेमिस मिशन भी आपका बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। हाँ, बीच में एक बच्चे ने कमेंट किया था, मैम ज्योग्राफी का जब सेक्शन आता है, यश नाम है शायद उनका, मैं अभी रिकॉल नहीं कर पा रही हूँ, तो आप उसमें मैप वगैरह लगा दिया करिए, या ज्योग्राफी का जो सेगमेंट आता है उसमें मैप वगैरह लगा दिया करिए, तो अब मैं ये बात ध्यान रखूंगी कि बीच बीच में जो मैप से रिलेटेड या ज्योग्राफी से रिलेटेड कोई चीज़ है, जैसे अगर कोई कंट्री से आता है तो मैं कंट्री का मैप लगाती ही हूँ पर्टिकुलरली हर एक हर एक जो आपकी क्लासेस होती हैं उसमें। और बाकी आगे से भी मैं ध्यान रखूंगी कि अगर ऐसी कोई जगह है तो मैं यहाँ पर मेंशन कर दूँ। 21 जून 2023 को भारत आर्टेमिस मिशन समझौते वाला 27वां देश बना था और अब इसमें 39 टोटल देश हो चुके हैं। आगे बात करेंगे, हाँ एक चीज छूट गई मेरे से, चीन और रूस जो है वह इसका हिस्सा नहीं है अभी तक। एक साइड आप चाइना देख रहे हो, पावरफुल कंट्री है, रूस पावरफुल कंट्री है, रूस यूक्रेन वॉर भी आपने देखा, तो अभी ये दोनों इसमें शामिल नहीं हुए हैं। बाकी मोस्ट ऑफ द कंट्रीज आप इसमें देखोगे कि आपको मिल जाएंगे। महासागर दशक सम्मेलन 2024 इसके बारे में चर्चा करेंगे। इसका जो आयोजन किया जा रहा है वो स्पेन की सरकार ने यूनेस्को के अंतः सरकारी महासागरीय आयोग के साथ मिलकर के किया है। ठीक है, हाल ही में पहला जो महासागर दशक सम्मेलन 2024 है वो आपका कहाँ हुआ? बार्सिलोना स्पेन में आयोजित किया गया। अच्छा, क्यों आयोजित किया गया, क्या इसका उद्देश्य था? तो बेसिकली महासागर जो क्षेत्र है वो हर एक कंट्री के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है? क्योंकि हम ट्रेड करते हैं, हम उन पोर्ट्स के जरिए, हम उस जो वे रास्ता बनाया गया उसके जरिए ट्रेड करते हैं, तो उसकी सुरक्षा, उसको कैसे दुरुस्त किया जाए, तो वो वे जो है आपका शिप वे या फिर बंदरगाह, उसको कैसे दुरुस्त किया जाए, कैसे उसको सुरक्षित किया जाए, तो इन सारी चीज़ों को लेकर के आपसी सहयोग को कैसे बढ़ाया जाए, तब इसको लेकर के ये जो आपके इस उद्देश्य से ये जो सम्मेलन है वह किया गया है। ठीक है, तो सतत विकास के लिए संयुक्त राष्ट्र महासागर विज्ञान दशक 2021 से 2030 के लक्ष्य प्राप्ति की प्रगति की समीक्षा करना एक तो उद्देश्य था जो इन्होंने बनाया था। दूसरा, विभिन्न हितधारकों के बीच आपसी सहयोग को बढ़ावा देना था। इस सम्मेलन की जो थीम थी वो थी हम जो महासागर चाहते हैं उसके लिए आवश्यक विज्ञान चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए हमें नई नई। इस सम्मेलन में भारत ने गहरे समुद्र के पारिस्थितिकी तंत्र के पूर्वानुमान के लिए क्षेत्र विशिष्ट महासागर अवलोकन केंद्र स्थापित करने का आह्वान किया है। तो इस सेक्टर में भारत की तरफ से क्या सहयोग दिया गया है, वो ये है कि वो क्या करेगा, क्षेत्र विशिष्ट महासागर अवलोकन केंद्र स्थापित करेगा। कौन? भारत, जो इनका लक्ष्य है 2021 से 30 तक इन्होंने बनाया था पूरा। चलिए आगे नेक्स्ट देख लेते हैं। भारत विश्व में चौथा सबसे बड़ा सैन्य खर्च करने वाला देश बन गया है सिप्री की रिपोर्ट के अनुसार। ठीक है, अब बात करते हैं कैसे कैसे। तो भारत ने वर्ष 2023 में 83.6 अरब डॉलर सैन्य खर्च किया है और 2022 में ये जो खर्च है वो 42% और 2014 से 44% अधिक है जो इन्होंने किया था 2023 में, और अब ये जो 2024 में ऐसे करने वाले। तो ये जो आपकी रिपोर्ट बता रही है इसके अनुसार भारत क्या है, धीरे धीरे आप देखोगे जो सैन्य अपना क्षेत्र है उसको मजबूत कर रहा है। आवश्यकता है मजबूत करने की। क्यों? अभी आप देख रहे हो हर जगह पर इजराइल हो गया, इराक हो गया, रूस, यूक्रेन, तो इससे बचने के लिए हमारे पास क्या है, कैसे हम अपने जो सैन्य जो हमारा क्षेत्र है उसको मजबूत करेंगे। हम देखते हैं नई नई मिसाइल्स आ रही हैं, मारवी टेक्नोलॉजीज की मिसाइल्स आ रही हैं, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। आज की आवश्यकता है कि हमें इस सेक्टर पर ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा। इस रिपोर्ट में सैन्य खर्च करने वाले तीन शीर्ष देश कौन कौन से रहे हैं 2023 की यदि बात की जाए तो संयुक्त राज्य अमेरिका 916 अरब डॉलर खर्च किए हैं इसने, चीन 296 अरब डॉलर एंड then रूस आ जाता है आपका 109 अरब डॉलर। ठीक है, तो ये तीन शीर्ष देश हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा पैसा खर्च किया है अपने सैन्य क्षेत्र में। बात कर लेते हैं अब Stockholm International Peace Research Institute SIPRI के बारे में। स्थापना इसकी हुई थी 1966 में, मुख्यालय भी इसका स्टॉकहोम में ही है, यह स्वीडन की राजधानी भी है। कार्य क्या होते हैं तो युद्ध, जो युद्धक सामग्रियां हैं, हथियार नियंत्रण है और निशस्त्रीकरण है, इनके क्षेत्र में शोध करना इसका कार्य है। और देशों के नीति निर्माता जो हैं, शोधकर्ताएं हैं, इन आदि को आंकड़ों का विश्लेषण, इनके जो भी आंकड़े हैं, कैसे कार्य कर रहे हैं, कि, कौन कौन सी टेक्नोलॉजी विकसित कर रहे हैं, कितनी इनके पास मिसाइलें हैं, सेना कैसी है, इन सभी आंकड़ों का विश्लेषण करना और सुझाव उपलब्ध कराना इसका कार्य होता है। चलिए आगे बात कर लेते हैं अंत में प्रश्न की कि हाल ही में किस देश में पहली बार हिंदी भाषा में रेडियो प्रसारण किया गया है? कुवैत में, कनाडा में, अमेरिका में या फिर श्रीलंका में? आप सभी कमेंट में मुझे आंसर अवश्य दीजिएगा। आपके जो मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ, मुझे दो पंद्रह बीस कमेंट्स ही मिलते हैं जो बच्चे डेली आंसर करते हैं, बहुत कम हैं जो डेली आंसर करते हैं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा डेली इसमें पार्टिसिपेट करो, आंसर दो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।